गाइस, हम लोग इस वीडियो में बात कर रहे हैं refex industries के बारे में और चार्ट देखने में आपको पता है कि बहुत ही शानदार देखने को मिल रहा है, ठीक है। बहुत सारे लोग समझ गए होंगे कि मैं अभी क्या बोलने वाला हूँ आगे, लेकिन मेरा जो एक कंसर्न है इस शेयर के लिए वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। मेरा कंसर्न है इसका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। देखिए, अभी दो तरह की सिचुएशंस है। अभी पहले तो मेरा डाउट ये है कि ये जो इसने चार साल जो प्रॉफिट दिखाया ये ठीक है, थोड़ा थोड़ा कंसिस्टेंटली ऊपर जा रहा था, लेकिन ये एक बार और क्या हो गया है, अनयूजुअल प्रॉफिट। ठीक है, मैंने पहले भी कई बार ये वर्ड यूज़ किया है, अनयूजुअल प्रॉफिट। तो इसको मेंटेन करना आगे जो है थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ज़्यादातर कंपनीज में मैंने क्या देखा है, जब भी अनयूजुअल प्रॉफिट आता है तो अगले साल वो क्या करती है, पहले जो कंसिस्टेंसी चल रही थी उसी को मेंटेन करते हुए हो सकता है इसमें अगले साल आपको कुछ इस तरह का एक पहाड़ देखने को मिले जो कि पिछले वाले प्रॉफिट्स वगैरह से ज़्यादा हो, लेकिन जस्ट पिछले वाले साल से कम हो। ऐसा ज़्यादातर कंपनीज में देखने को मिलता है। और लोग क्या करते हैं, लोग फंस जाते हैं जब इस तरह का रिजल्ट आते ही जो शेयर भागता है तो वहाँ पे एंट्री करते हैं और उसके बाद लॉस खाते हैं। तो ऐसी गलती हमको नहीं करनी है। लेकिन एक सिचुएशन इसमें और भी है, अगर आप इसको इस चार साल से पहले देखेंगे तो इसमें जो ये प्रॉफिट्स आते थे उसके लिए ये वाला प्रॉफिट अनयूजुअल था, लेकिन इसने इसको चार साल तक मेंटेन किया, इनफैक्ट अभी इसे बढ़ा दिया। तो क्या ये ऐसा कर सकता है कि इसको भी आगे चार साल, तीन साल, पाँच साल कंसिस्टेंटली आगे बढ़ाए और उसके बाद और बड़ा एक रिजल्ट दे? पॉसिबल है, लेकिन हमको इसके लिए, इसमें रिस्क लेने के लिए थोड़े और फंडामेंटल्स स्ट्रॉन्ग दिखने चाहिए। और इसका आर ओ सी, आर ओ ई देखने से ऐसा लगता है कि ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल अभी हो सकता है। लास्ट तीन साल का आर ओ सी देखेंगे तो एक नंबर है, पाँच साल का रिटर्न देखेंगे तो खतरनाक है, एक सौ इकतीस परसेंट का, है ना। पाँच साल में एक सौ इकतीस परसेंट कोई बहुत ज़्यादा तो नहीं है, इससे अच्छे अच्छे भी रिटर्न कई सारे स्टॉक्स ने दिए हैं, लेकिन ये नॉर्मल बिल्कुल नहीं है, बहुत अच्छा है। लोग इससे कम का एक्सपेक्टेशन लेके चलते हैं। ठीक है, प्रमोटर्स होल्डिंग देखिए पचास परसेंट से ज़्यादा है, डेट टू इक्विटी रेशियो ठीक ठाक है, तो अभी तक कुछ भी ख़राब नहीं दिखा इसमें। पीई रेशियो हम लोग चेक करेंगे तो पीई रेशियो ऑब्वियसली हमको जो है मीडियन से ऊपर देखने को मिल रहा है। हमको मौके यहाँ पे भी थे, यहाँ पे भी थे, जब ये मीडियन के नीचे चल रहा था, लेकिन उस टाइम पे भी इसका प्राइस कम नहीं था। लेकिन जिन्होंने यहाँ पे भी एंट्री की होगी उनको बहुत ही अच्छा प्रॉफिट अभी भी हो रहा होगा, है ना। अब देखिए दो हज़ार सत्रह से हम लोग चेक करेंगे तो इसमें प्रॉफिट कंसिस्टेंसी के साथ थोड़े बहुत या जो भी हो, लेकिन कंटिन्यूसली बढ़े हैं। ठीक है, और इतने लंबे टाइम से अगर प्रॉफिट कंटिन्यूसली बढ़ रहे हैं तो वो बहुत पॉजिटिव होने लगता है, मतलब वो आ, आ, कुछ इन्वेस्टर्स की नज़र में आने से चेंज होके ज़्यादातर इन्वेस्टर्स की नज़र में आने लगता है जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हैं। देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न भी चेक करेंगे तो प्रमोटर्स की होल्डिंग कंसिस्टेंट है, ओके। पिछली बार से देखेंगे तो दो परसेंट यहाँ पे इन्होंने बढ़ाया था। और ये कंसिस्टेंटली ले कहाँ से रहे हैं? ये ले रहे हैं पब्लिक से, जो कि अच्छी बात है। और यहाँ पे एक और पॉजिटिव चीज़ देखिए, एफ आई आई ने अपने स्टेक को बढ़ाया है, डी आई आई ने स्टेक ऐड किया है। हर जगह से जब ये पॉजिटिव दिख रहा हो तो स्टॉक भागेगा नहीं तो क्या होगा। लेकिन इतनी सारी पॉजिटिव न्यूज़ वगैरह देखने के बाद भी मैं इसमें यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं करूँगा। आप में से कई सारे लोगों को पता होगा जो मेरे वीडियोस देखते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा अभी ओवर प्राइस्ड चल रहा है। पाँच सौ रुपये के आसपास में ही इसका प्रॉफिट बुकिंग जोन था, लेकिन ऑब्वियसली इसमें जो बाइंग चल रही है, जो न्यूज़ वगैरह आ रही है, उन सबको देखते हुए ऐसा लगता है कि ये थोड़ा और ऊपर जा सकता है। इवन अगर अभी की इसकी पोजीशन देखेंगे तो ऊपर में कोई भी सेलिंग प्रेशर देखने को अभी भी नहीं मिल रहा, तो ये और ऊपर भी जा सकता है। तो जो इसके होल्डर्स हैं वो सेम वही काम कर सकते हैं जो मैंने पिछले वीडियो में बताया। आप स्टॉप लॉस वगैरह लगा के चल सकते हैं या प्रॉफिट बुकिंग के लेवल्स सेट करके चल सकते हैं कि यहाँ पे आ जाए तो मैं बेच दूँ, यहाँ पे आ जाए तो मैं बेच दूँ वगैरह वगैरह, ठीक है। अब देखिए मैं इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए इच्छुक हूँ, लेकिन अभी नहीं। मैं इसमें इन्वेस्टमेंट करूँगा अगर मुझे ये अगले साल, क्योंकि इस साल तो मुझे पॉसिबल नहीं दिख रहा, अगले साल अगर मुझे ये चार सौ रुपये के नीचे मिलता है तो ठीक है। कुछ लोगों को इम्पॉसिबल लगेगा, लेकिन मुझे पता है ये पॉसिबल है, ठीक है। तो चार सौ, साढ़े चार सौ इसके आसपास जब ये आएगा तो मैं इसका अलर्ट अभी सेट कर लूँगा, और जब भी ये इस लेवल पे आता है मुझे अलर्ट आ जाएगा और वहाँ पे मैं इसके फंडामेंटल्स दोबारा चेक करूँगा, इसके टेक्निकल्स दोबारा चेक करूँगा, न्यूज़ वगैरह चेक करूँगा, और देन मैं इसको किसी मंथ में जब मंथली लेवल मेरा हिट होगा तो मंथली लेवल पे मैं इसमें इन्वेस्टमेंट करूँगा। बाकी और इसमें कोई भी अपडेट आता है तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।